Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं St Xavier's College Ranchi कैसे फॉर्म फिलअप करना है। शुरू करने से पहले ही बतला दूं, कुछ भी डाउट होगा रिगार्डिंग ADMISSION FORM तो आपको करना क्या है, किसी वीडियो पे कमेंट करनी है, मैं जो हूं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और बतला दूं, एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं होने वाले, आप कंफ्यूज मत होइए। आपको पता होगा प्रोस्पेक्टस पढ़ेंगे तो देखिएगा सिलेक्शन क्राइटेरिया में मेरिट के बेसिस पे आपका एडमिशन हो रहा है, ठीक है। फॉर्म देखिए काफ़ी लंबी यहाँ पर जो है इन्फॉर्मेशन की लिस्ट है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मांगा जा रहा है। मैंने बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज को फिलअप करा है फॉर्म उनके, पर जो है यहाँ पर मैंने पहली बार देखा इतने सारे इन्फॉर्मेशन आपको देने हैं किसी कॉलेज पे। तो देखिए क्या है, तो सबसे पहले पता होगा आपको, आपको जब अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का पोर्टल ओपन हो जाता है। पोर्टल में देखिए जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करा, लॉगिन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यूज़र नेम और पासवर्ड आपके चाहिए। उसे क्रिएट करने के लिए जो है साइन अप में आपको जाना होगा। आप सोच रहे होंगे साइन अप कहाँ, तो देखिए ये जो है साइन अप का बटन है, इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ डिटेल्स मांगे जाएंगे, आप देंगे, फिर जो है लॉगिन आप कर सकते हैं। उसके बाद क्या, तो इस तरह का पोर्टल ओपन हो जाने वाला है। इस पे पोर्टल पे क्या है, तो देखिए यहाँ पर पीडीएफ आपको दिख रहा होगा एक, यहाँ पर मैं जूम कर देता हूँ इसे। तो ये पीडीएफ जो है आपका, ये है प्रोस्पेक्टस। प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कीजिएगा तो यहाँ पर जो है सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे, फी की डिटेल्स नहीं दी गई है। बात करें यहाँ पर जो है फॉर्म फी कितनी है, तो एट हंड्रेड रुपीज़ है, काफ़ी लोगों को पता होगा। आप जो है अप्लाई करने के लिए जाना है, अब कंटिन्यू करना होगा। यहाँ पर देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन देख रहे हैं आप, यहाँ कंटिन्यू कीजिएगा। अब जो है पहला पेज आपका खुल जाएगा। यहाँ पर जो है आपको पेजेस देखने को मिलेंगे, one two three four five six, यहाँ पर जो है टोटल एक है लास्ट वाला। तो यहाँ पर एक में पर्सनल, एक में एड्रेस, एजुकेशन, फोटो, फोटो और सिग्नेचर मांगी गई है, क्वेश्चन, कोर्सेज, फिर जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, पेमेंट करना है। तो यहाँ पर जो है पहले पेज में हम हैं, जहाँ आपको बोला गया है अगर लोकल लैंग्वेज में फिल्ड करना चाहते हैं तो स्पेस दे दीजिएगा, वो खुद ही कन्वर्ट कर देगा आपका नेम। कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए क्या है, यहाँ पर सबसे पहले जो है अपना नाम देना है, नाम दीजिए, टाइटल दीजिए यहाँ पर जो है, ठीक है। और जो है यहाँ पर जो है आप करिएगा, टाइटल में क्या है तो मिस्टर आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा, मिस्टर या मिसेस है वो आप लिख दीजिएगा। Last name, surname, field name ये तो आप कर दीजिएगा। नेम वगैरह जितना है लोकल लैंग्वेज में खुद ही आ जाएगा, जो कि हिंदी वगैरह में आने वाला है इसमें नेम आपका। जिसका मिडिल नेम यहाँ पर नहीं है, याद रखिए आपको कुछ नहीं फिलअप करना। जिसका लास्ट नेम है वो उसे लास्ट नेम यहाँ पर फिलअप कर देना, जिसका लास्ट नेम नहीं है उसे लास्ट नेम नहीं फिलअप करना है। मोबाइल नंबर देना है, मोबाइल नंबर देने के बाद ईमेल आईडी देनी है और जो है अपना स्टेटस बताना है, शादीशुदा है या नहीं, या मैरिड या डिवोर्स आपको बतला देना है। ब्लड ग्रुप बताना है, जेंडर बताना है, आपका जेंडर कौन सा है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर जो है मेंशन करना होगा। डेट ऑफ बर्थ के बाद यहाँ पर नेटिव प्लेस आपकी बतानी होगी। अब यहाँ लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कौन सा नेटिव प्लेस बताए, तो लोकेशन आपको बता दीजिएगा यहाँ पर।
बर्थ प्लेस कौन सा था और जो है नेटिव प्लेस जो है आपकी जहाँ पर आप बिलोंग करते हैं जहाँ से, वो आप मेंशन कर दीजिएगा। बर्थ प्लेस जो है आप जानते होंगे जहाँ आपने जन्म लिया उस जगह की नाम आपको देनी है। कंट्री यहाँ पर आपको चूज़ कर लेना है जो कि इंडिया ही आएगा। बर्थ और डोमिसाइल स्टेट जो है आपको बताना है। यहाँ आपकी बात की जा रही है आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो आपको जो है मेंशन करना है झारखंड से तो झारखंड से, बिहार से है तो बिहार से, मल्टीपल स्टेट्स यहाँ इंडिया में है तो कहीं से भी बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। रिलीजन चूज़ करना है अपना, आप जो भी रिलीजन से बिलोंग करते हैं इसे जो है चूज़ कर लीजिए। कास्ट कैटेगरी आपको चूज़ करनी है। बता दूं कास्ट सर्टिफिकेट है या बनवा लेंगे 25 के बाद तक तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं कास्ट सर्टिफिकेट में। आइडेंटिफिकेशन मार्क्स यहाँ पर मांगे जा रही है। अब बहुत लोग पूछते हैं क्या है ये, तो बतला दूँ आप कि जिससे पहचान हो सकी, ना कि ये मेंशन कर दीजिएगा मैं बहुत सुंदर हूँ, ये नहीं। आपको जैसे मेंशन करना है कि जो है मेरे काले आँख हो सकते हैं या हाथ में कुछ चोट लगी है उसकी दाग आप यहाँ पर मार्क बता सकते हैं। कुछ अपना जो है आइडेंटिफिकेशन बता देना है। जैसे लिख लेते हैं बहुत लोग आ, किसी की जो है मोल यहाँ पर है तो वो मेंशन कर सकते हैं वहाँ पर। फिर जो है आएगा पेरेंट इन्फॉर्मेशन देने के लिए, फादर्स नेम आपसे पूछा गया है, फादर ऑक्यूपेशन पूछा गया है और जो है फिर आपके जो है यहाँ पर इंफॉर्मेशन में आप देख सकते हैं वेरियस आपको जो है डिटेल्स देने हैं अपने पेरेंट्स के बारे में, जैसे मदर ऑक्यूपेशन क्या है, फादर ऑक्यूपेशन क्या है, गार्जियन पेरेंट्स कॉन्टैक्ट नंबर आपको देने हैं, फैमिली एनुअल इनकम पूछा गया है आपसे, ठीक है, जितना होगा आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर देना है। अदर इन्फॉर्मेशन पूछे गए हैं क्या क्या, तो दे, देखिए आप दिव्यांग हैं या यहाँ पर जो है फिजिकली आप सही नहीं है तो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, यस कर सकते हैं। याद रखिए सर्टिफिकेट देनी होगी, चूज़ नहीं कर लेना बिना सर्टिफिकेट का। और जो है आधार नंबर फिर मांगा गया है आपसे, आधार नंबर दीजिएगा। और पूछा गया है क्या अप्लाई करना चाहते हैं हॉस्टल में। हॉस्टल बता दूँ सबको नहीं मिल पाता हॉस्टल, यहाँ पर जो है हॉस्टल फैसिलिटी सबके लिए ओपन होती है। हॉस्टल फैसिलिटी आपको जो है यहाँ पर फी स्ट्रक्चर बता दूंगा हॉस्टल की अच्छी से, पर देखिए हॉस्टल बहुत ईजिली अवेलेबल है रांची में, खास करके बता रहा हूँ, बहुत ईजिली हॉस्टल अवेलेबल है, बहुत सस्ते सस्ते हॉस्टल अवेलेबल है और गर्ल्स के लिए बॉयज़ के लिए दोनों। तो और यहाँ St Xavier's College Ranchi में सिर्फ बॉयज़ हॉस्टल है। तो अगर आपको मन है hostel within Saint Xavier college campus में रहने का तो आप क्लिक कर सकते हैं, या चाहते हैं एक्सप्लोर करें रांची को थोड़ा अच्छे से तो आप बाहर भी रह सकते हैं, बाहर कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मैं पर्सनली बता रहा हूँ, बहुत अच्छा लगता है बाहर रहने में, ठीक है। और जो है देखिए यहाँ पर इंटरेस्टेड है एनसीसी एनएसएस में तो आप यहाँ पर ले सकते हैं। और बतला दूं पार्टिसिपेट करना चाहिए आपको, मैं बोलूँगा अगर मन है तो ले लीजिए, जिन्हें मन है एनसीसी में तो वो कर सकते हैं। एनएसएस भी काफ़ी अच्छी है, सेम ग्रुप की सर्टिफिकेट आपको मिलती है, आप कर सकते हैं यहाँ पर सोशल वर्क, ठीक है। हॉबीज़ आपको बता देनी है, जो भी आपकी हॉबीज़ है, जिनकी मन है आप बैडमिंटन खेलते हैं बैडमिंटन बता दीजिए, क्रिकेट खेलना पसंद है क्रिकेट, रीडिंग पसंद है बता दीजिए अपनी हॉबी, कुकिंग पसंद है कुकिंग बता दीजिए। फिर चलेंगे सेव और नेक्स्ट कर देंगे। हम अब आ गया एड्रेस वाले डिटेल्स में।
एड्रेस में देना क्या है तो देखिए यहाँ पर आपको एड्रेस बताना है, परमानेंट एड्रेस, रेसिडेंस एड्रेस, तो आप जहाँ के हैं आप बता दीजिए। हो सकता है टेम्पोररी एड्रेस ना हो तो सब जगह एक ही आप एड्रेस दे सकते हैं। कंट्री यहाँ पर बता दीजिएगा आप अपनी कौन से यहाँ पर कंट्री से बिलोंग करते हैं, स्टेट से, डिस्ट्रिक्ट से, सिटी विलेज भी पूछ लिया गया है और जो है पिन कोड भी पूछ लिया गया है। एग्जाम्पल के लिए मैंने कुछ भी यहाँ पर फिलअप कर दिया है। टेम्पोररी एड्रेस कौन सा है, कंट्री कौन सा है, स्टेट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है। और जो है फिर आएगी आपकी यहाँ पर एजुकेशन डिटेल्स। एजुकेशन डिटेल्स में यहाँ पर जो है आपको प्रोवाइड करनी है सारे एजुकेशन यहाँ पर जितने भी आपके होंगे, ठीक है, डिटेल्स वो आपको प्रोवाइड करनी है। एग्जामिनेशन लेवल आपसे पूछा गया है, इसमें आप जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा आपके लेवल कौन से एग्जामिनेशन लेवल। एग्जामिनेशन नेम पूछा गया है, कौन से आप एग्जामिनेशन पास कर कर आ रहे हैं, यूजी, पीजी, एसएससी, एचएससी। तो यहाँ पर जो है एचएससी का होता है ह्यूमैनिटीज, साइंस, कॉमर्स, तो नॉर्मली इसी से बिलोंग करते हैं बच्चे, तो आपको वही चूज़ कर लेना है, एचएससी लिख देना है। बोर्ड एंड यूनिवर्सिटी यहाँ पर जो है आप देख लीजिएगा आपकी यूनिवर्सिटी थी या बोर्ड थी। अब जो है कोई बच्चा यहाँ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से आता है या कोई जो है बीएचयू से आता है यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए, तो वो जो है बीएचयू लिखेगा या एएमयू लिखेगा, क्योंकि उनकी यूनिवर्सिटी है। स्कूल कॉलेज का नाम यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। फिर जो है ईयर ऑफ पासिंग बतानी है, जो 2020 में पास हुए, 2020, 2021 में पास हुए, 2021 मार्क्स कितने आपने उठाए वो लिख देनी है आपको। टोटल मार्क्स कितने थे वो आपको मेंशन कर देना है। अब जो है किन्हीं के सीजीपी में होगी तो उन्हें भी परसेंटेज में कन्वर्ट करना होगा। अब देखिए यहाँ पर जो है परसेंटेज आपको बता देनी है। फिर जो है रिजल्ट आपकी सेलेक्ट कर देनी है। रिजल्ट में ऑप्शन आएगा पेंडिंग है, अवेटेड है, आ गई है क्या या फेल हो गया, तो यहाँ पर बता देनी है कि आ गई है, रिजल्ट आपके पास है जी। फिर आपको ग्रेड बतानी है। ग्रेड में first division, second division, third division आप मेंशन कर सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं। अगर और डिटेल्स देनी है तो सेव नेक्स्ट कर दीजिएगा, तो सेव नेक्स्ट भी कर सकते हैं आप। सेव नेक्स्ट कीजिएगा तो देखिए यहाँ पर फिर से इंफॉर्मेशन आया है फोटो और सिग्नेचर का। फोटो और सिग्नेचर यहाँ करना क्या है, तो यहाँ पर करनी है आपको अपलोड फोटो और सिग्नेचर। स्टूडेंट यहाँ पर देखिए आपको जो है स्टूडेंट की इमेज करनी है और सिंपल है, अपनी जो पासपोर्ट साइज फोटो मोबाइल से क्लिक करनी फोटो और जो है उसके बाद अपलोड कर देनी है। यहाँ पर कितनी के बी की मांगी गई है, पाँच सौ के बी की। तो करिएगा क्या, देखिए यहाँ पर जो है वेरियस कंपो, यहाँ पर जो है आप देखेंगे कंप्रेसर जो है एप्लीकेशन अवेलेबल है, उससे कंप्रेस कर सकते हैं। पर जो है यहाँ पर देखिएगा अच्छी मतलब कि देखा गया है ना, कंप्रेसर का इस्तेमाल करते हैं हंड्रेड से कम रहती है तब जब हमें बहुत ज़्यादा कंप्रेस करना होता है। तो व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिएगा फाइल और फोटो को, और जो है फिर से मांग लीजिएगा किसी, तो क्वालिटी खुद ही कम हो जाएगी, फिर अपलोड कर दीजिएगा आप। और सिग्नेचर की भी करनी क्या है, सिग्नेचर साइन कीजिएगा कॉपी पे और जो है उसकी फ़ोटो ले लीजिएगा, उसे क्रॉप कीजिएगा और 500 के बी के अंडर में जो है उसे ले आइएगा व्हाट्सएप पे शेयर करके और फिर उसे अपलोड कर दीजिएगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, ये जो है मैंने फ़ोटो अपलोड करा है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं।
और जो है इस तरह का सिग्नेचर होना चाहिए। आप किसी में भी जो सिग्नेचर ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं, 300 के बी के अंडर जो है होना चाहिए। अगर नहीं घट रही क्वालिटी आपकी, बहुत ज़्यादा क्वालिटी है तो कंप्रेसर यूज कीजिए। और बता दूं मोबाइल से फिलअप कर सकते हैं इजली, मोबाइल से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। फिर जो है आप जाएंगे फिफ्थ, यहाँ पर जो है फिफ्थ प्रोसीजर आपका क्या है, तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे कौन से आप यूज करते हैं गाड़ी वगैरह, तो टू व्हीलर है, बाईसाइकिल है, साइकिल है, तो आपको यहाँ पर जो है टिक कर देना है। और जो है इकोनॉमिक स्टेटस पूछा गया है, आपकी जो है लो इनकम ग्रुप में बिलोंग करते हैं, 1 लाख से 5 लाख यहाँ पर कमाई है आपकी घर की, मिडिल ग्रुप से है तो यहाँ पर 5 से 8 लाख कमाई होगी, ईयरली इनकम की बात की गई है, high income below poverty line है, तो ये आपको मेंशन कर देना है यहाँ पर। और जो है इनकम टैक्स पे ही है तो यस करना है, नहीं है तो कोई, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। और जो है यहाँ पर देखिए फिर जो है आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो है आपको ये बताने हैं कितने मेंबर है, father mother guardian and approx member आपको है तो बताइए यहाँ पर, ठीक है। और जो है व्हाट इज़ योर लोकेलिटी यहाँ पर बतानी है आपको, अर्बन है या रूरल है। सेव कीजिएगा, नेक्स्ट में बढ़ जाइएगा। आपको जवाब दे देनी है, कोई यहाँ पर जो है दिक्कत नहीं है अगर गलत जवाब देते हैं, ठीक है। रीचेक कुछ नहीं होता, ये सब मैटर नहीं करता ज़्यादा। एजुकेशनल डिटेल्स बस गलत मत दीजिएगा और पर्सनल डिटेल्स। कोर्सेज की बात आएगी फिर कोर्स सिलेक्शन का। आप देखिए यहाँ पर कोर्स सिलेक्शन करना होगा, कौन सी कोर्स पे आप अप्लाई कर रहे हैं। अब जो है कोर्स सिलेक्शन में करना क्या है, आप जो सब्जेक्ट पे अप्लाई कर रहे हैं उसे चूज़ करना है। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, ज्योग्राफी चूज़ करता हूँ, ज्योग्राफी चूज़ करूँगा तो यहाँ पर सेव नेक्स्ट करूँगा, ठीक है। अब आएगा कि यहाँ पर चूज़ कीजिए कौन सा सब्जेक्ट आप चूज़ करना है। एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोग कंफ्यूज थे कौन कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पर अवेलेबल है, तो मैं तो चूज़ करूँगा ज्योग्राफी, बी ए ज्योग्राफी। बाकी जिसे जो चूज़ करना है यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा। वेरियस कोर्सेस यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। यहाँ देख लीजिए इनका जो है जितनी भी बैचलर की कोर्सेज है आपकी अवेलेबल है, आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। काफ़ी लोग पूछ रहे थे यहाँ पर बीएससी वोकेशनल कोर्सेज में जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन बीसीए अवेलेबल है या नहीं, तो देखिए बीसीए था यहाँ पर जो है, हो सकता है इस बार नहीं अवेलेबल होगा आपका, और जो है हो सकता है बाद में फ्यूचर में ऐड हो जाए तो अच्छी बात है। पर आप जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन भी कर सकते हैं, सेम आपको जो है कोर्स देखने को मिलता है, सेम जो है यहाँ पढ़ाई होती है आपकी। <clears throat> फिर क्या, तो देखिए फिर जो है आपको करना क्या है, आप जब चूज़ कर लेंगे तो इस तरह का कुछ आ जाएगा आपके पास, जो कि एप्लीकेशन नंबर है आपका। इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अच्छी बात है यहाँ, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लेते तो। फिर यहाँ पर बोला गया fill the mark only for the subject study in the last qualifying exam under the subject table per the marksheet. तो यहाँ पर देखिए आप चूज़ करना है लास्ट एग्जाम नेम आपको चूज़ करना है, कौन सा था आपका बोर्ड और यूनिवर्सिटी थी तो वो चूज़ करनी है। यहाँ पर कहाँ था तो वो चूज़ करना है, रांची में था या कहीं था। ऑब्टेंड मार्क्स कितने आपने लाए थे, मार्क्स आपकी टोटल कितनी थी, परसेंटेज कितनी थी, और जो है उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको बता देनी है।
और देखिए यहाँ पर चलते हैं हम फिर देखिए यहाँ पर जो है आपको करना क्या है। देखिए यहाँ पर जो है बतला दूँ, शायद ये एजुकेशनल डिटेल्स वाला यहाँ पर शायद आ गया है मेरे पास, ठीक है, गलती से। तो एजुकेशनल डिटेल्स का इन्फॉर्मेशन है, ये सारे आपको एजुकेशनल डिटेल्स में आपको देने होंगे। यहाँ पर बाय मिस्टेक जो है बीच में आ गई है पीडीएफ। यहाँ पर देखिए एजुकेशनल डिटेल्स में आपको जितने यहाँ मांगे जा रहे सब्जेक्ट वगैरह आपको यहाँ पर चूज़ करना होगा। और जो है ऐड का बटन देख रहे हैं उसे जो है ऐड कर देना है आपको यहाँ पर, ठीक है। क्लिक करके जो है आगे बढ़ा लीजिएगा। उससे होगा क्या कि आप सब्जेक्ट ऐड कर सकते हैं, जितना आपने स्कोर करा है आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। उसके बाद क्या तो सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा। और जो है हम चलते हैं आगे प्रोसेस की तरफ। यहाँ पर जो है आपका है यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स है वो आपको अप्लाई करने होंगे। यहाँ पर अप्लाई करने होंगे तो कैसे अप्लाई करने हैं आप सोच रहे होंगे, तो यहाँ पर देखिए नेम ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर चूज़ करना है। और जो है कुछ यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स जो है कंपलसरी है अपलोड करना जिनमें स्टार होगा, मैं बतला दे रहा हूँ आपको। टेंथ की सर्टिफिकेट आपको अपलोड करनी होगी। यहाँ पर जो है आपको H S C marksheet आपको अपलोड करनी होगी, ह्यूमैनिटीज साइंस कॉमर्स जिससे भी बिलोंग करते हैं, और आधार कार्ड आपको जो है यहाँ पर अपलोड करनी होगी। इनकम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और जो है माइग्रेशन सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये जो है लिविंग सर्टिफिकेट कंपलसरी नहीं है, है तो अपलोड कर दीजिए। आपको बोल रहा हूँ यहाँ पर अगर बिलोंग भी करते हैं तो है तो अपलोड कर दीजिए, अदरवाइज़ यहाँ पर कंपलसरी नहीं है। आप जो है अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट्स यहाँ तो कुछ इस तरह से लिस्ट आ जाएगी कि आपने आधार कार्ड अपलोड करा, टेंथ की सर्टिफिकेट अपलोड करी और जो है एच एस सी मार्कशीट आपने अपलोड कर दी। उसके बाद क्या, तो उसके बाद जो है आपको बतला दूं यहाँ पर जो है आपको सेलेक्ट करना है मीडियम फॉर्म इंस्ट्रक्शंस, जो कि यहाँ पर आपका होने वाला है क्या, बोथ, बोथ सेलेक्ट कीजिएगा। और जो है उसके बाद जो है सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है, जेनरिक पेपर आपको चूज़ करना है, जो आपको पढ़ने का मन होगा ऑप्शन यहाँ होगा उस पर से देखकर आपको चूज़ कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। मैक्सिमम दो ही चूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद जो है एक जो है आपको यहाँ समझ लीजिए कंपलसरी सब्जेक्ट टाइप का है, तो यहाँ पर जो है चूज़ करना होगा। कम्युनिटी इंग्लिश ले सकते हैं या कुछ भी ले सकते हैं आप यहाँ पर, एक उसको लीजिएगा, एक मेन सब्जेक्ट आपका होने वाला है। उसके बाद जो है सेव कर दीजिए, ऐड कीजिएगा, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा। अब जो है उसके बाद क्या होगा, तो देखिए मैंने चूज़ करा ज्योग्राफी, इंग्लिश कम्युनिकेशन और जो है ऐसा सब्जेक्ट चूज़ करा, ऐड किया, सेव एंड नेक्स्ट किया। उसके बाद क्या है, तो देखिए उसके बाद जो है आपका सेव एंड नेक्स्ट इस तरह का हो जाएगा ऐड करने के बाद, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट के बाद जो आता है पेमेंट का ऑप्शन, पेमेंट आप कीजिएगा, फॉर्म हो गया डन आपका। पेमेंट में आप कोई भी मेथड यूज कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking, ठीक है। तो आप वो कर सकते हैं, पे कीजिएगा, आपका फॉर्म हो जाएगा। आप जो है ADMISSION FORM को प्रिंट कर लीजिएगा और आपका काम हो गया, फॉर्म फिलअप हो गई आपकी, आप जो है उसे भर सकते हैं बाद में। तो होप आपको समझ में आ गया हो, और जो है कुछ भी डाउट हो तो ज़रूर पूछिए। Thanks for watching, best of luck.